नमो नमः बालाः। स्वागतं भवतां समेषाम् अस्याम् आभासीयायां कक्षायाम्। अद्य वयं भास्वती द्वितीयभागस्य अष्टमं पाठं पठिष्यामः। पाठस्य आख्या अस्ति हल्दीघाटी। प्यारे बच्चों, आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं उसका नाम ही आपकी नस नस में उत्साह का संचार कर देगा। हाँ, सही कह रही हूँ मैं। पाठ का शीर्षक है हल्दी घाटी। और हल्दी घाटी का नाम जैसे ही आपने सुना तो आपके मन के अंदर राणा प्रताप की वीरता यूँ ही कौंध जाती है जैसे बिजली कौंधती है। तो आज हम उस खंडकाव्य के कुछ श्लोकों को पढ़ेंगे जिसका शीर्षक है प्रताप विजय। और यह खंडकाव्य लिखा है श्री ईशदत्त शास्त्री जी ने। यह अत्यधिक प्रसिद्ध खंडकाव्य है और इसका कथानक आप समझ ही रहे हैं कि महाराणा प्रताप की वीरता और मुगल शासकों के साथ जो उनका आजीवन चला है संघर्ष, उस पर आधारित है। इस काव्यांश में कवि ने हल्दी घाटी के प्रत्येक कण को उस संघर्ष का साक्षी माना है और वो मानते हैं कि आज भी जो उसकी सुंदरता है उसकी वीरता ही है और उसी सुंदरता का वर्णन उन्होंने किया है बिल्कुल सुंदर कोमल पद्यों के द्वारा। यह ऐतिहासिक कथानक है और कवि की जो वर्णन शैली है वो इतनी सुललित, इतनी सुंदर, इतने शब्दों की संरचना इतनी प्यारी है कि आपको सुनकर के ही इतना आनंद आएगा कि उसका अर्थ जानने की आपको स्वयं ही उत्सुकता होगी। तो आपका स्वाभिमान बचा रहे, इसको जगाने में ये पद्य अत्यधिक सहायक होंगे, ये ऐसा हम मानते हैं। आइए बच्चों, अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा इस पाठ के उद्देश्यों की। यह पाठ जो रखा गया इसका कुछ तो उद्देश्य होगा। आप जानते हैं, मैंने कई बार आपसे कहा है कि न प्रयोजन मनुद्देश्य न मंदोपि प्रवर्तते। बिना प्रयोजन के, बिना उद्देश्य के मंद से मंद व्यक्ति भी किसी कार्य में प्रवृत्त नहीं होता है। तो इस पाठ को चयन करने का जो उद्देश्य है वह यह कि संस्कृत में किस तरह की रचनाएँ हुई हैं, रचनाओं की विषय वस्तु में किस तरह की विविधता है, इससे आप परिचित हो सकें। संस्कृत में विज्ञान भी है, संस्कृत में वीरता भी है, श्रृंगार रस तो हर साहित्य में होता है, लेकिन वीर रस के काव्यों से परिचित कराना इस पाठ का उद्देश्य है। और आपके अंदर इन श्लोकों को पढ़ करके जोश और जज्बा बढ़ सके, आपका उत्साह भर सके, यह भी इस पाठ का उद्देश्य है। और इसका जो आनंद है, जब हम पढ़ने लगते हैं, शब्द का अर्थ तो बाद में समझेंगे, लेकिन उसकी वाचन शैली में ही जो आनंद है उसका अनुभव आप कर सकें। और श्लोकों का पठन, यह एक बहुत बड़ी कला होती है। जब हम श्लोक पढ़ते हैं, गीत पढ़ते हैं, कविता पढ़ते हैं, तो उसका एक होता है आरोह और अवरोह।
कहाँ ऊपर जाता है और कहाँ नीचे आता है। तो इस तरह से आप वाचन कर सकें, यह भी इसका उद्देश्य है। और अंत में जो पाठ का शब्दार्थ और भावार्थ है वह भी आप जान सके, यह इस पाठ का उद्देश्य है। और सिर्फ जान सकें नहीं, ज्ञान जब तक क्रिया रूप में परिणत नहीं होता है तब तक ज्ञान नहीं होता है। तो जो इन पाठों में संदेश है देना चाहते हैं कवि, उन संदेशों को जब आप अपने जीवन व्यवहार में उतारते हैं, वही देशभक्ति का जज्बा अपने अंदर पाते हैं, तो समझिए आपने इस पाठ को पढ़ लिया। तो आइए श्लोकों के माध्यम से हम हल्दीघाटी की विशेषताओं को जानते हैं, जो कवि ईशदत्त शास्त्री आपको बताना चाहते हैं। तो आइए अब पढ़ते हैं और आनंद लेते हैं इन श्लोकों के पठन का। तो श्लोक शुरू करते हैं। स्वाधीनतार्य भुवि मूर्तिमती समाना, स्वाधीनतार्य भुवि मूर्तिमती समाना, राणा प्रताप बलवीर्य विभा समाना, आटीकते समुपमा नहीं याम शुशोचे, शाटीव सा जयति काचन हल्दीघाटी। प्यारे बच्चों, देख लेते हैं, बड़े-बड़े शब्द होते हैं तो अन्वय के बारे में आप जानते हैं कि श्लोकों में जो क्रम अव्यवस्थित से होते हैं उन्हें जब हम गद्य की भांति व्यवस्थित रूप में करते हैं तो वह होता है अन्वय। तो अन्वय के साथ ही हम शब्दों के अर्थों को जानने की कोशिश करेंगे। याम समुपमा नहीं आटीकते, याम जिसकी, जिसकी किसकी, हल्दीघाटी की, समुपमा नहीं आटीकते, सम उपमा जिसके समान उपमा नहीं आटीकते, आटीकते इति पदस्य अर्थः भवति प्राप्नोति, जिसकी उपमा नहीं पाई जाती है, नहीं पाता है। और वह कैसा है, सा शाटी इव शुशोचि, शाटी भवति शाटिका साड़ी, वह साड़ी के समान, इव है के समान, साड़ी के समान कैसा, शुशोचिः, शोभना शोचिः प्रभा यस्य सः शुशोचिः, जिसकी प्रभा जिसकी कांति बहुत सुंदर है, साड़ी के समान जो सुशोचि है, सुंदर है, वैसी आर्य भुवि, आर्यों की भूमि पर, इस भारत भूमि पर समाना मूर्तिमती स्वाधीनता, समाना मान के साथ सम्माननीय, और क्या मूर्तिमती स्वाधीनता, मानो स्वाधीनता ही एक स्त्री का रूप लेकर के आ गई हो, मूर्तिमती जैसे स्वाधीनता हो ऐसी। और राणा प्रताप बलवीर्य विभासमाना, राणा प्रतापस्य बलेन वीर्येण च विभासमाना, राणा प्रताप के बल से, ताकत से और उनके वीर्य से, उनके प्रताप से, उनके वीरता से जो विभासमान है, जो शोभित हो रही है, शोभायमान है, ऐसी काचन हल्दीघाटी जयति। कोई हल्दीघाटी नाम का नाम का जो जगह की जगह हो जाएगा, यहाँ पर स्त्रीलिंग है, नाम का नाम का की जगह जयति, वह जीतता है यानी सुशोभित हो रहा है। अर्थात भारत भूमि पर हल्दीघाटी सुशोभित हो रही है, उसकी जय हो रही है। और कैसी है हल्दीघाटी? जिसकी उपमा नहीं प्राप्त होती है, उसकी उपमा हम किसी से नहीं दे सकते हैं। और जो साड़ी के समान जिसकी प्रभा बहुत ही सुंदर है, इस आर्य भूमि में, इस श्रेष्ठ भूमि में जो मानपूर्ण है, सम्मानपूर्ण है और मानव साकार स्वाधीनता रूप धर करके आ गई है, वैसी हल्दीघाटी राणा प्रताप की ताकत से, उनकी वीरता से विभासित हो रही है, चमत्कृत हो रही है। ऐसी हल्दीघाटी हमारे भारत में सुशोभित हो रही है। यह इस श्लोक का अर्थ है और मुझे लगता है इस श्लोक को सुनने के साथ, उसको समझने के साथ ही आपके मन में वीरता का संचार हो रहा होगा। तो प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अगले श्लोक की ओर और, हम देखते हैं कि कवि क्या कहना चाहते हैं, हल्दीघाटी की और कौन सी विशेषता बतलाना चाहते हैं। अब दूसरा श्लोक पढ़ते हैं। प्राची यदा हसति हे प्रिय मंद मंदम, वायुर्यदा वहति नंदनजं मरन्दम, या प्रत्यहं किल तदा मतिमाननीयां, शोभां दधात्युषसि कांचन कांचनीयां। प्यारे बच्चों, अब इस श्लोक का अर्थ देखते हैं हम अन्वय के माध्यम से। अन्वय में आपको अपने आप आधे से ज़्यादा अर्थ तो अपने आप ही लग जाएगा, उसके बाद जो बच जाएंगे, जो क्लिष्ट शब्द आपको लगते हैं। प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं कि कोई भी शब्द क्लिष्ट नहीं होता, कठिन नहीं होता। आपका अगर उससे परिचय नहीं होता है तो आपको कठिन लगता है। जब आप परिचित हो जाएंगे तो वो अपने आप आसान हो जाएगा। तो देखिए, अन्वयों के माध्यम से अर्थ करने की कोशिश करते हैं। हे प्रिय, ओ प्रिय, ओ प्यारे, यदा प्राची मंद मंदम हसति। प्राची का भवति? पूर्व दिशा भवति, पूरब दिशा। कैसे बहती है? मंद मंदम हसति, मंद मंद हंसती है, धीरे धीरे हंसती है। अब पूरब दिशा मंद मंद कब हंसेगी? जब सूर्योदय का समय होगा, जब सूरज की जो रोशनी होती है थोड़ी धीमी होती है, अर्थात यह सूर्योदय के समय का चित्रण है। तो यदा प्राची, जिस समय पूरब दिशा मंद मंदम हसती, धीमे धीमे हंसती है, यानी सूर्य की किरणें धीमे धीमे फैल रही हैं। यदा च, और जब वायु वायु यानी हवा, नंदन जम मरंदम वहति। नंदन नंदन जो है स्वर्ग का उपवन है और नंदन से उत्पन्न मरंद को यानी पुष्प की पर, के पराग को धारण करता है। अब किसी भी फूल के उद्यान की आप कल्पना कीजिए, वहाँ पर खिले हुए फूलों की आप थोड़ी सी कल्पना कीजिए और जब फूल होंगे तो उनमें पुष्पों के पराग भी होंगे और जब वो पराग होते हैं, जब धीमी धीमी हवा बहती है तो वो पराग उड़ेंगे वातावरण में। तो यही कवि का कहना है कि यदा वायु, जब वायु हवा नंदन वनात् स्वर्गस्य उपवनात् उत्पन्नम मरंदम पुष्प परागम वहति, पुष्प पराग को लेकर के, फूलों के पराग को लेकर के बहता है, तदा उस समय उषसि, उषसि का अर्थ है प्रातः काल में, प्रातः काले प्रत्यहम प्रतिदिनम प्रतिदिन या जो मतिमाननीया, मतिमाननीया इति पदस्य अर्थः भवति बुद्धिसम्मताम, बुद्धिमानों के लिए जो बुद्धि संपन्न लोग हैं उनके कांचनीया, कांचन का अर्थ होता है सोना और कांचनीया क्या हो गया? सुनहला। कांचनीयाम कांचन शोभाम दधाति किल, बिल्कुल सुनहला जैसे सोने की शोभा सुंदरता को दधाति यानी धारयति, जैसे धारण कर रहा हो। प्यारे बच्चों, जब हम किसी भी श्लोक का अर्थ जानते हैं, समझते हैं, तो पूरी तरह से उसे समझने के लिए हमारे अंदर थोड़ी सी कल्पनाशीलता होनी चाहिए। कल्पनाशीलता जब होगी तभी तो आप इसका अनुमान कर सकते हैं कि अब देखिए कल्पना कैसी कल्प, सुंदर कल्पना है कि पूरब दिशा में सूर्योदय हो रहा है, धीमी धीमी पीली रोशनी फैल रही है और हवा जो है नंदन वन यानी स्वर्ग का जो उपवन है उससे मरंद लेकर के, पुष्प पराग लेकर के बह रहा है। तो सूरज की पीली पीली रोशनी, यहाँ फूलों का मरंद लेकर के बहती हुई हवा और प्रातः काल में जो सुनहली शोभा है उसको धारण करके बहती हुई जो हल्दीघाटी का सौंदर्य वर्णन किया है कवि ने, यह अद्भुत है। तो थोड़ा सा कल्पना की आंखों से देखिए और इसका आनंद लीजिए। और आइए अब बढ़ते हैं इसके अगले श्लोक की ओर। अब इस श्लोक में कवि कहना चाहते हैं कि जो वीर हैं वही इस धरती की बात सुने या इस धरती पर पैर दें। और थोड़ी सी धमकी भी है कवि की कि अगर तुम्हारे अंदर वीरता नहीं है, तुम्हारे अंदर देश प्रेम नहीं है, तुम्हारे अंदर स्वाभिमान नहीं है, तो इस धरती पर पैर रखने की गलती मत करना। यह धरती राणा प्रताप की धरती है, उसकी वीरता से यह प्रकाशित है, उसकी वीरता से यह ओत प्रोत है और इस धरती पर गलती से भी कायर लोग प्रवेश न करें, ऐसी कवि की इच्छा है। तो आइए श्लोक को पढ़ते हैं।
मा कातरा मा कातरा स्पृशत माम प्रिय पारतंत्र्या, मा कातरा स्पृशत माम प्रिय पारतंत्र्या, अद्यापि यन्न विहिता जननी स्वतंत्रा, यत्रेदमेव गदतीव ततिस्तरूणां शाखा कदम्ब कृत मर्मरमातनोति। तो प्यारे बच्चों, इसके अन्वय को देख लेते हैं अब। यत्र, जहां पर, तरुणाम ततिः, मनुष्य नहीं कहता है, वृक्ष कहते हैं। तरु क्या होता है? वृक्ष। वृक्षाणाम ततिः, ततिः भवति समूहः। वृक्षाणाम समूहः किं कथयति, क्या कहता है? प्रिय पारतंत्र्या। अब प्रियं पारतंत्र्यं येषां ते प्रिय पारतंत्र्याः, जिनको पारतंत्र्य अर्थात परतंत्रता, गुलामी जिनको प्रिय है, अच्छी लगती है। और वो कैसे हैं? जिनको गुलामी किसको अच्छी लगेगी? जो कातर हैं, जो डरपोक हैं, कायर हैं। तो वो कातरो, वो कायरो, तुम्हें जिनको भी परतंत्रता अच्छी लगती है, वह यत अद्यापि जननी स्वतंत्रता न, स्वतंत्रता न विहिता, जो कि अद्य अपि आज भी जननी यानी माता, यहाँ माता कौन सी माता है? भारत माता है। स्वतंत्रा न विहिता, जननी को, भारत माता को यदि तुमने स्वतंत्र नहीं किया, विहिता कृता, अर्थात आंदोलन करने के बाद अगर तुमने इस भारत भूमि को स्वतंत्र नहीं किया है, तो तत् तब माम मुझको मा स्पृशत, बिल्कुल मत स्पर्श करना। माम यहाँ पर है अस्मद शब्द के द्वितीय एक वचन का रूप है, यानी मुझको, और माँ का अर्थ होता है मत। यह निषेधात्मक अव्यय है, आप जानते हैं, जैसे अंग्रेजी में डोंट कहते हैं, हिंदी में मत कहते हैं, संस्कृत में इसको माँ कहते हैं। बच्चों, आप ना में, नहीं में और मत में तो अंतर जानते ही हैं, वही संस्कृत में ना और माँ में अंतर है। तो कहते हैं तरुओं की तति अर्थात वृक्षों का समूह क्या कहता है? जिन्हें गुलामी अच्छी लगती है और जो डरपोक हैं, और डरपोक कब वो प्रमाणित होते हैं? अगर उन्होंने आज तक भी जननी को, भारत माता को स्वतंत्र नहीं किया है, तो ऐसी स्थिति में मुझे मत छुओ, अर्थात हल्दीघाटी की जमीन पर आने की गलती भी मत करना, ऐसा दुस्साहस भी मत करना, ऐसी जुर्रत भी मत करना। इति ऐसा, एवं गदति इव, एवं जलपति इव, ऐसा बोलता हुआ सा शाखा कदम्ब कृत मर्मरम आतनोति। ये कहता कौन है? वृक्षों का समूह। तो वृक्षों में क्या होती है? टहनियां होती हैं। शाखा क्या है? टहनी। तो टहनियों का शाखा नाम कदम्बेन, शाखा नाम समूहेन कृतः मर्मरः। मर्मरः किं भवति? शुष्क।
पत्र ध्वनि भवति। सूखे हुए पत्तों की जो ध्वनि होती है वह होती है मरमर। तो ऐसा अपनी टहनियों के समूहों से मरमर की ध्वनि पत्ते सूखे पत्ते गिरा करके ध्वनि करता है, आवाज करता है। कौन? वृक्षों का समूह। और वह किसको सावधान करता है, किसको सचेत करता है? जिन्हें वीरता प्रिय नहीं है, जो कायर है उनको। तो मुझे लगता है बच्चों इन श्लोकों के अर्थ आपको समझ में आ गए होंगे। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या कहना चाहती है हल्दीघाटी की धरती। वीराग्रणी रभय युद्ध कला कलापः, वीराग्रणी रभय युद्ध कला कलापः, क्वास्तेद्य हा सतनयः स्तनयः प्रतापी। अत्रत्य निर्जन वनेथ यदा कदाचित् मातेव रोदिति सखे कुररीन काचित्। आहा, इसमें वीरता के साथ साथ यह शोक भी है। एक माँ का शोक, एक, एक माँ के हृदय की पीड़ा यहाँ व्यंजित हुई है इस श्लोक के माध्यम से। तो आइए बच्चों, अन्वय के माध्यम से इसका अर्थ समझने की कोशिश करते हैं। कहता है सखे, ओ मित्र, अथ, यदि अथ क्या होता है, जब किसी चीज की शुरुआत की जाती है तो अथ अव्यय का प्रयोग होता है। यदा कदाचित, जब कभी भी, यदा जब, कदाचित कभी किसी समय, अत्रत्य यहाँ के, अत्रत्य क्या है, यहाँ का, निर्जन वने, निर्जने वने अर्थात जनहीन जंगल में, जंगल में तो कम ही लोग होते हैं, लेकिन कभी कभार हो भी जाएँ तो ये कह रहा है निर्जन है, बिल्कुल जनहीन है। ऐसे जंगल में काचित कोई, कौन, कुररी, क्रौंच पक्षी का नाम आपने जरूर सुना होगा। अगर आपने वाल्मीकि रामायण की बात सुनी होगी तो क्रौंच पक्षी की बात भी जरूर सुनी होगी। आप यह भी जानते होंगे कि क्रौंची के विलाप से ही महाकवि वाल्मीकि को रामायण लिखने की प्रेरणा मिली थी। तो वही क्रौंची है यहाँ पर। कुररी का अर्थ क्या हुआ? क्रौंच पक्षी स्त्रीलिंग में है कुररी। और माता इव, अब स्त्री है तो माता स्वाभाविक है, माता के समान, इव है के समान, माता के समान क्या कहती है? हा, हाय, विलाप करती है। हाय सह वीराग्रणी, वह, वह कौन? महाराणा प्रताप। वह वीराग्रणी, वीरेषु अग्रणी, जो वीरों में भी अग्रगण्य था। ऐसा नहीं था कि भारत की भूमि में वीरों की कमी थी, लेकिन वह वीरों में भी, वीरों, शूरों में भी अग्रगण्य था ऐसा। और वह कैसा था? अभय युद्ध कला कलापः।
अब युद्ध कैसा? अभय, जिसमें कोई भय नहीं है। अभयायाम युद्ध कलायाम कलापः निपुणः। अभय युद्ध कला में बिना भय की कोई गुंजाइश नहीं है। सैनिक हैं, लड़ने वाले हैं तो भय की कहाँ गुंजाइश है? ऐसे युद्ध कला में, ऐसे युद्ध की के तरीके में जो कलाप था, जो निपुण था, वैसा सा नया सिर्फ़ वीर ही नहीं था, वह कैसा था? नयन सहिता होता है स नय अर्थात नीतियों का ज्ञाता था। और कैसा था? प्रतापी, बहुत बलशाली था। ऐसा मेरा बेटा तनया भवति पुत्रः, ऐसा मेरा बेटा अद्य क्व आस्ते, आज कहाँ है? ऐसे बेटे को मैंने जन्म दिया है और आज भारत भूमि में ऐसी नौबत क्यों आ रही है कि कायरता आ रही है? तो माता जो है, वीर की माता, यानी वीर महाराणा प्रताप जैसे वीर की माता भारत भूमि, और उस भारत भूमि में भी हल्दीघाटी की जो भूमि है, वह कहती है, मेरा वीरों में अग्रणी, अभय युद्ध कलाओं में निपुण, नीति से युक्त, प्रतापी यानी बहुत ही वीर, और ऐसा जो मेरा बेटा है, अधिक वह आज कहाँ है? इति रोदिति नु। ऐसा कहते हुए वह मानो विलाप करती है, वह मानो रो रही है। यह थी हल्दीघाटी के शोक का वर्णन। प्यारे बच्चों, पिछले श्लोक में आपने माता की व्यथा सुनी। जब माता का पुत्र अच्छा होता है तो सबसे अधिक गौरव भी माँ को होता है, लेकिन अगर उसका बेटा कायर हो जाए, डरपोक हो जाए या कोई गलत काम करे तो सबसे ज़्यादा तकलीफ माँ को होती है। तो जिस माँ ने, जिस भारत भूमि ने इतने बड़े बड़े वीरों को जन्म दिया है, और जब वह देखती है कि हमारा देश गुलाम हो गया था, उस समय का वर्णन है, और उस समय भारत माँ की पीड़ा का वर्णन आपने पिछले श्लोक में देखा। अब देखते हैं कि हल्दीघाटी की जो भूमि है वह कैसे पंचोपचार करती है। कौन सी माता का? भारत माता का। और वह अपनी प्रकृति से ही करती है, कोई अलग से नहीं आता पूजा करने के लिए। तो आते हैं, देखते हैं, सबसे पहले श्लोक को पढ़ते हैं। पुष्पम फलम तदनु गंधवः समीरः, पुष्पम फलम तदनु गंधवः समीरः, खद्योत पंक्तिरमला च पिकाली गीतिः। अत्रापि यत्र सरल प्रकृति प्रणीतं पंचोपचार पूजनमस्ति मातुः। तो कहते हैं पंचोपचार करती है धरती। कैसे? अत्रापि, अत्र जमा अपि हो गया अत्रापि, यहाँ भी, यत्र जहाँ, अत्र तत्र अव्यय के बारे में तो आप जानते ही होंगे। अत्र अपि यहाँ भी, यत्र जहाँ पर, पुष्पम बताने की आवश्यकता नहीं है, पुष्पम फूल होता है, फलम भी आप जानते हैं, और पुष्प और फल के साथ तदनु गंधवः समीरः, समीरः, समीरः हवा, पवनः। कैसा समीर? गंधवह, सुगंधित वायु लेकर बहने वाला समीर, वायु। और अमला खद्योत पंक्ति, अमला मलहीना निर्मला खद्योतानां पंक्ति, जुगनुओं की पंक्ति, बिल्कुल निर्मल जैसे एक पंक्ति में चली जा रही है, सारे जुगनू हैं और रोशनी फैलाते हैं, वैसे खद्योतों की जुगनुओं की पंक्ति। और पिकाल गीति, पिकः किं भवति? कोकिलः भवति। पिकानाम आलिः पिकालिः, पिकों का यानी कोयलों का समूह और उनका जो गीत होता है पिकाली गीति है। अब पांच चीज हुई या नहीं जरा देखिए। पहला है फूल, दूसरा है फल, तीसरा क्या है? गंधवाह समीरा। समीर कैसा, हवा कैसी? सुगंधित हवा। और दीपक का काम क्या करेगा? अमला खद्योत पंक्ति, बिल्कुल निर्मल। कौन? जुगनुओं की पंक्ति। और गीत का काम, भजन का काम क्या करेगा? पिकाली गीति। कोयलों का जो समूह है, उनका जो गीत है, उनका जो मधुर संगीत है, ये पांच चीजें। इति पंचोपचार पूजनम, पंच उपचार पूजनम। अब पंचोपचार क्या हुआ? पंच उपचाराः पूजा वस्तूनि यत्र तत् पंचोपचार पूजनम। यह मातुः किसका है ये पंचोपचार पूजन? माता का। कृते उसके लिए सरल प्रकृति प्रणीतम, सरलया प्रकृत्या प्रणीतम। प्रणीतम इति पदस्य अर्थः अस्ति सृष्टम। सरल प्रकृति के द्वारा ही प्रणीत किया गया है, सृष्ट किया गया है, बनाया गया है, अर्थात उपलब्ध कराया गया है। भारत माता की पूजा के लिए कोई सामग्री बाहर से लाने की आवश्यकता नहीं है। प्रकृति ने ही यह मुहैया कराया है, प्रकृति ने ही यह उपलब्ध कराया है। और वो पांच चीजें हो गई, तो अर्थात यह जो पांच वस्तुएं जो पूजा में प्रयोग की जाती हैं वह पांचों वस्तुएं यहाँ पर आ गई हैं। तो बच्चों, इन जो पांच श्लोकों में आपने देखा, वह क्या देखा है? एक तरफ तो राणा प्रताप की वीरता की बात आपने जानी ही, और आपने यह भी जाना कि वह धरती जहाँ पर कोई बहुत बड़ा वीर, बहुत बड़ा विद्वान, बहुत बड़ा यशस्वी कोई व्यक्ति जन्म लेता है, तो वह धरती अपने आप में गौरवान्वित होती है। और वहाँ के कुछ सौंदर्य की भी बात भी कवि ने कही है। तो कवि की जो कल्पना है वह यथार्थ पर आधारित है और उस यथार्थ का वर्णन उन्होंने बड़े ही सुंदर शब्दों में किया है। यह पाठ चूँकि बड़ा है तो एक कक्षा में इसे समाप्त करना थोड़ा सा आसान नहीं होगा, तो इसे हम अगली कक्षा में भी देखेंगे।
और अगली कक्षा में इस पर विस्तार से बात करेंगे। प्यारे बच्चों, इन श्लोकों को आप एक बार ज़रूर पढ़ेंगे और बहुत अच्छे से पढ़ना चाहें शुरू करेंगे और उसका अर्थ समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही मैं आज आपसे विदा लेती हूँ और अगली कक्षा में हम पुनः जो शेष श्लोक हैं उनका अर्थ भी देखेंगे और आपके अधिगम की जांच भी करेंगे। तब तक के लिए नमो नमः।